Hello guys, welcome to current affairs funda. दोस्तों, अपकमिंग डेज में जितने भी आपके आईबीपीएस, आरआरबी के या पीओ के क्लेरिकल के जो भी मेंस के एग्जामिनेशन है, इसमें गाइस जनरल अवेयरनेस के लिए हमें क्या-क्या पढ़ना है, आज मैं आपको बिल्कुल विद एग्जांपल यहाँ पर एक्सप्लेन करने वाला हूँ और क्या सोर्सेज आपको फॉलो करने हैं जो आपके एग्जामिनेशन में काफ़ी अच्छे नंबर आपको दिलाएंगे। तो पहले गाइस मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर कंटेंट दिखा दे रहा हूँ कि मैं किन चीज़ों की यहाँ पर बात करने वाला हूँ। तो देखो दोस्तों, ये केवल जो चार फोल्डर हैं ये आपको बहुत अच्छे नंबर दिला सकते हैं अगर आप बहुत अच्छी तरीके से इन कंटेंट को आप फॉलो करते हो। आपको बता दूं, Current Affairs Funda पर रेगुलर Current Affairs आते हैं, उन सभी का ये एक तरीके से मंथली कंपाइलेशन है। अब यहाँ पर जो सबसे पहली चीज़ है ये है सिक्स मंथ के लास्ट के, जो हर एक मंथ के 500 एमसीक्यूज होते हैं, उसमें हर एक मंथ की ये फाइल है। मैं आपको ओपन करके भी दिखाऊंगा। ये आपकी रिवीजन करने के लिए 500 एमसीक्यूज की फाइल है जिसको आप लोग रिवीजन कर सकते हो, ठीक है। और ये जो आपको दिख रहा है कि बैंकिंग अवेयरनेस लास्ट के जितने भी सिक्स मंथ हैं उनकी हमने जो बैंकिंग और इकोनॉमिक की फाइल है वो हमने यहाँ पर आपके लिए दे रखी है। और ये गाइस असाइनमेंट क्वेश्चंस जो बहुत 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 इंपॉर्टेंट होते हैं वो यहाँ पर अभिषेक सर ने आप सभी के लिए डिजाइन करके दिए हैं, ठीक है। तो हम किसी भी एक लेटेस्ट मंथ से यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर मंथली Current Affairs को ओपन किया है, तो अभी सबसे रिसेंट हमारा अगस्त मंथ है, ठीक है। हमने यहाँ पर अगस्त मंथ को ओपन कर लिया, ठीक है। अब आप यहाँ पर बहुत ही ध्यान से समझना, ये जो अगस्त मंथ है इसमें गाइस हमने क्या-क्या आपके लिए स्पेशल दे रखा है वो आप यहाँ पर ध्यान से थोड़ा सा समझे। देखो, जो जरूरी क्वेश्चंस हैं वो हमने सारे यहाँ पर ऐड कर रखे हैं और उन सभी की एक्सप्लेनेशन भी है। जैसे यहाँ पर क्वेश्चन दिया है, ये Appointment का क्वेश्चन है और इसमें कहा गया है दिल्ली के नए पुलिस आयुक्त के रूप में किसको नियुक्त किया गया है। तो गाइज ये Appointment जो हुआ है वो है संजय अरोड़ा जी का, ठीक है। अब इसी पॉइंट में हमने यहाँ पर आपको कुछ और भी पॉइंट्स बताए हैं, ठीक है, कि ये जो दिल्ली पुलिस में Appointment हुआ है ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने Appointment ये किया है और ये एक सीनियर आईपीएस अधिकारी हैं और ये नई दिल्ली के जो है नए पुलिस कमिश्नर के तौर पर अब अपना काम करेंगे। अब एक क्वेश्चन यहाँ पर दूसरा बनता है कि इन्होंने किसको सक्सीड किया है, तो इन्होंने राकेश अस्थाना इनको सक्सीड किया है, ठीक है। अब आप यहाँ पर देखना, ये पॉइंट और भी इंपॉर्टेंट होता है। ये जो हमने संजय अरोड़ा जी की बात की है, ये 1988 के बैच के तमिलनाडु कैडर के आईपीएस अधिकारी हैं। Was till now serving as the Director General of the Indo-Tibetan Border Police। तो आईटीबीपी में एज अ डायरेक्टर जनरल के तौर पर ये अपनी सेवाएं दे रहे थे, ठीक है। तो ये पॉइंट्स यहाँ पर जरूरी हो जाते हैं। अब गाइस कुछ चीज़ें हैं जैसे दिल्ली है, ठीक है, तो दिल्ली के सीएम कौन है, दिल्ली के जो एलजी हैं ये कौन है, तो ये क्वेश्चन बहुत ही मोस्ट कॉमन होते हैं, ये सभी लोग हम डेली टू डे लाइफ में पढ़ते रहते हैं, तो इनको हम यहाँ पर स्किप कर देते हैं, बट जो रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन है ये हमने यहाँ पर आपको दी है, ओके। अब जैसे इसमें Sports का कॉम्बिनेशन है तो कंप्लीट पूरे मंथ का ये पैकेज है, तो यहाँ पर पेजेस बहुत हैं, 286 हैं।
गाइज यही चीज़ है क्योंकि हमने एक्सप्लेन बहुत अच्छे से कर रखा है और क्वेश्चंस बहुत ही क्वालिटी फॉर्मेट में डाल रखे हैं। तो बंदा कहेगा सर हम इस PDF को कैसे कवर करें, हम इतना डिटेल पढ़ना नहीं चाहते हैं। तो कोई बात नहीं, अगर आप डिटेल नहीं पढ़ना चाहते हो तो आप क्या करो, ये जो दूसरा वाला फोल्डर है ना, ये वाला ओनली एमसीक्यू वाला, तो आप इसमें ओनली एमसीक्यू फाइल देख लो अगस्त मंथ की। अब देखो ओनली एमसीक्यू क्या है, ये बहुत फास्ट आप अपनी चीज़ों को कवर कर पाएंगे। देखो इसमें हमने क्या दे रखा है, ध्यान से देखना, एक एक पेज पर हमने बहुत सारे एमसीक्यूज दे रखे हैं। देखो ये क्वेश्चन आपने पढ़ा, इसका आंसर देखा, ये Sports की न्यूज़ देखी, इसका आंसर देखा, ठीक है, ये पढ़ा, फटाफट एक ही पेज पर आपने कई सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर ली, ठीक है। तो अब आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि ये 66 पेजेस में आपने पूरे महीने के Current Affairs को यहाँ पर कवर कर दिया, ठीक है। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि जब हम आपको कंटेंट दे रहे हैं तो हम हर फॉर्मेट में दे रहे हैं, लेकिन मेरा रिकमेंडेशन होता है कि अगर आप डिटेल्ड पढ़ोगे तो गाइज आप ये मानकर चलो कि आप लगभग 80% मार्क्स वाले स्टूडेंट्स बनोगे, ठीक है, क्योंकि इसमें से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं ना। अब अगर यही डिटेल को आप स्किप कर दोगे और आप केवल एमसीक्यू पढ़कर चले जाओगे तो गाइज वहां पर आपका काम नहीं चल पाएगा। इसलिए मैं कहता हूं कि ये एमसीक्यू और डिटेल दोनों का कॉम्बिनेशन हमें यहाँ पर बनाना चाहिए, ठीक है। अब एक चीज़ गाइज और आप यहाँ पर देखो कि ये वाली चीज़ तो आपकी हो गई। अब इसमें हमने जो बैंकिंग अवेयरनेस है वो भी यहाँ पर दे रखा है। देखो जैन से दे रखा है, जैन, फेब, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त। यहाँ पर ये जो जुलाई वाली फाइल है, ठीक है, आई होप जो है जुलाई में दे रखा है, ठीक है। तो जैसे जुलाई में ये फॉर्मेट दे रखा है ना बैंकिंग अवेयरनेस का, आप देखो इस फॉर्मेट में फाइल दी गई है आपको। लिखा है कि विश्व बैंक ने भारत के रेलवे रसद बुनियादी ढांचे के आधुनिकीकरण के लिए कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर ऋण को मंजूरी दी है, ठीक है। ये एक तरीके से क्या है कि आ, हमारे यहाँ फाइनेंशियल सेक्टर की ये न्यूज़ है, ठीक है। तो हम बैंकिंग, इकोनॉमिक, फाइनेंस तीनों को कंबाइन रखते हैं और ये 104 पेजेस की PDF है, ठीक है। अब आप यहाँ पर देखो इसमें ये है 245 मिलियन डॉलर का, यूएस डॉलर का। अब यहाँ पर वर्ल्ड बैंक ने अप्रूवल दिया है, India's effort to modernise rail freight and logistic infrastructure. अब इसमें लिखा है वर्ल्ड बैंक ने और भी क्या क्या कर रखा है, ठीक है। वर्ल्ड बैंक ने 250 मिलियन डॉलर का लोन रोड सेफ्टी के लिए भी अप्रूव किया है। वर्ल्ड बैंक ने सैंक्शन किया है यूएस डॉलर 350 मिलियन का गुजरात के लिए। तो आप ये सब डिटेल पढ़ रहे हो तो आपके काफ़ी क्वेश्चंस यहाँ पर गाइस बन रहे हैं। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि जो हम आपको बैंकिंग अवेयरनेस दे रहे हैं ये भी डिटेल्ड फॉर्मेट में आपको मिल रहा है, ठीक है। सब कुछ ऊपर ऊपर से हम आपको नहीं करा रहे हैं, जो आपके लिए बहुत ज़रूरी होने वाला है वो सारी चीज़ें हमने यहाँ पर प्रोवाइड करा रखी है, ठीक है। और ये जो गाइस लास्ट में जो चीज़ देते हैं ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब जैसे मैं आपको अगस्त का दिखा रहा हूँ, अगस्त में यूनिक क्वेश्चंस लगभग मुझे लग रहा है ये कितने होंगे, ये पॉइंट बाय पॉइंट हैं, ठीक है। जैसे मैं आपको दिखा दे रहा हूँ ये कितने क्वेश्चंस हैं यहाँ पर।
ये एक से स्टार्ट है और ये जाते हैं गाइस 180 तक, नियर अबाउट वन, 176, ये 176 क्वेश्चंस हैं, ठीक है। अब इसमें देखो फटाफट करना है कवर, ठीक है। अब जैसे पहला क्वेश्चन मैंने लिया, how many states in India prohibited alcohol, तो चार स्टेट हैं, बिहार, गुजरात, मिजोरम एंड नागालैंड, ठीक है। तो कभी ऑप्शन इसमें से पूछ लिया जाता है। Draupadi Murmu hails from which district in Orissa, तो ये मयूरभंज से आती हैं, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन है, when was the first event of Commonwealth Games held, 1930 में, ठीक है, the Canadian city of Hamilton. तो ये गाइस जो क्वेश्चन है बहुत बहुत आइकॉनिक, अगर आप इन क्वेश्चंस को पढ़ रहे हो तो मुझे नहीं लग रहा है कि आपको कहीं पर कोई परेशानी आएगी। एग्जाम में क्वेश्चन आपको 100% मिलेगा, ठीक है। इसी वजह से हमारी टीम ने जो भी एक्सपर्ट क्वेश्चंस होते हैं वो सारे एक्सपर्ट टीम के द्वारा आपके लिए तैयार किए गए ताकि आप यहाँ पर एक अच्छा डिसेंट स्कोर ला पाएँ, ठीक है। अब कोई कहेगा नहीं सर मुझे तो भाई वीकली पढ़ना है, मुझे ये नहीं पढ़ना है, ठीक है, कोई बात नहीं गाइस, हमने आपके कन्वेंट के लिए ये फोल्डर एक्स्ट्रा दिया हुआ है 2022 का जो लास्ट 6 मंथ का, इसमें हमने जनवरी से लेकर अगस्त तक कर रखा है, ठीक है। ये पूरा कंपाइलेशन यहाँ पर है। अगर आप चाहते हो कि मुझे डेली भी चाहिए, वीकली भी चाहिए, तो आप इस वाले फोल्डर के अंदर एंट्री मार लो और आपको सब कुछ मिल जाएगा। मैं आपको इलस्ट्रेशन यहाँ पर दिखा रहा हूँ, ठीक है। अब जैसे ये है तो आप किस मंथ में चले जाओ, जैसे आप अगस्त में गए, ठीक है, तो देखो अगस्त में यहाँ पर क्या क्या है आपका, डेली है, वीकली है, मंथली है और 1 Liner है। तो अगर आप डेली में जाना चाहते हो तो आप डेली में चलो, 1 अगस्त, 2 अगस्त, 3 अगस्त, 4 अगस्त, ठीक है, कोई भी आप देख सकते हो। आप चाहते हो यार मुझे वीकली करना है, मुझे 1 से 8 तक का करना है, नहीं मुझे 16 से 22 तक का ही केवल करना है, तो आप 16 से 22 की फाइल ओपन कर लो और यहाँ पर जो ये वाला वीक है आप इसके एमसीक्यूज को तैयार कर लो। ये अभी आपको बिल्कुल कंप्लीट एक्सप्लेनेशन फॉर्मेट में मिलेगा, कोई ऊपर ऊपर की चीज़ यहाँ पर नहीं दे रखी है। इसलिए मैं कहता हूँ कि आप चाहे किसी का भी Current Affairs दुनिया में फॉलो कर रहे हो, ठीक है, डजेंट मैटर, लेकिन आप बहुत ही शॉर्ट क्रिस्प अपनी नॉलेज लेने के लिए आप हमारे खुद के क्वेश्चंस देखो। ये क्वेश्चंस इंटरनेट से नहीं लिए गए हैं, कहीं और website ने क्वेश्चंस बनाए तो हमने वो क्वेश्चन नहीं छापे हैं। हमने एक एक क्वेश्चन को खुद से फ्रेम किया है, उसकी लैंग्वेज डिजाइन की है, उसमें हिंदी इंग्लिश खुद से लिखा है और सारे ऑप्शंस और एक्सप्लेनेशन पार्ट जो है वो हमने अपने आप से डाला है। दैट इज़ वाई ये काफ़ी यूनिक Current Affairs आपके लिए हो जाते हैं, ठीक है। और ये सारे के सारे Current Affairs आप ऑनलाइन पढ़ सकते हो, डेस्कटॉप पे भी पढ़ सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो Web ब्राउज़र में, जैसे मैंने आपको दिखाया, और आप मोबाइल ऐप के थ्रू भी आप इनको रीड कर सकते हो। लेकिन जो सेव करने वाली प्रोसेस होगा वो आपको Web पे मिलेगा, ठीक है। वो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, तो आप जाएँ और फटाफट इस कोर्स में एनरोल कर लें। डिस्काउंटेड है, 230 रुपीज़ में अभी आपको ये मिल जाएगा, कुछ ही टाइम के लिए है ये, फिर इसका प्राइस इंक्रीज हो जाएगा। और साथ में अभी ये जो रीजनिंग का कंप्लीट कोर्स है प्री प्लस मेंस का, ये केवल 299 में मिल रहा है आपको, ठीक है। वैसे 499 लिखा है, लेकिन आप घबराना मत, CAF 200 अप्लाई करोगे कूपन कोड, आपको यही वाला कोर्स केवल 299 में मिल जाएगा। इसी तरीके से जो DI का कोर्स है ये भी आपको 399 में मिल जाएगा, जो 599 का है, ठीक है। तो हमने कोशिश ये कर रखी है कि आपको वो सारी चीज़ें दी जाएँ जो एग्जाम के हिसाब से ज़रूरी हो, इसीलिए हमने यहाँ पर इन चीज़ों को शामिल कर रखा है। ओके, तो ये वाला डाउट क्लियर हो गया। अब आ जाते हैं दूसरी चीज़ पर। काफ़ी लोग कहते हैं कि सर मैं Web लॉगिन करता हूँ तो मुझे आप ये वाला कोड बताओ, बैच कोड क्या है। बैच कोड की कोई ज़रूरत आपको नहीं है। आपको सिर्फ क्या करना है, या तो आप स्टोर में चले जाओ और स्टोर में जाकर ये आपका कोर्स ऑलरेडी परचेज में दिखा देगा। अगर आपको यहाँ पर नहीं दिख रहा है तो आप जैसे यहाँ पर जाओगे प्रोफाइल में, जैसे ही आप यहाँ पर जाते हो प्रोफाइल में, तो आप जब प्रोफाइल में आओगे तो प्रोफाइल में कोर्सेज में आप चले जाओ। प्रोफाइल में कोर्सेज में जाओगे, यहाँ पर ये कोर्स दिख जाएगा। आप इस पर क्लिक करोगे पूरा कोर्स ओपन हो जाएगा और उसके कंटेंट में आकर आप सारी फाइल्स को एक एक करके ओपन करके देख सकते हो। और गाइस क्विजेस बहुत हैं प्रैक्टिस करने के लिए। देखो अभी ये 41 क्विजेस अपडेटेड हैं। आप इस टेस्ट को अटेम्प्ट करो, अपना देखो किस फॉर्मेट में आप क्वेश्चंस बना पा रहे हो, ठीक है। टेस्ट की तरह आपका सब कुछ आएगा, आपको आंसर यहाँ पर करना है, ठीक है। ये मैं आपको यहाँ पर एक बार दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। आप इसको ओके करो और आप अटेम्प्ट करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। ये देखो प्रॉपर सारे क्वेश्चंस आएंगे। नेक्स्ट करो, क्वेश्चन समझ में आ रहा है, दूसरे क्वेश्चन पे जाओ, तीसरे पे जाओ, चौथे पे जाओ, पांचवें पे जाओ, इन सबको आप प्रैक्टिस करके एक बार देख सकते हो। तो हमने जो भी चीज़ें आपके लिए दे रखी हैं वो बिल्कुल अप टू डेटेड हैं और मैं चाहूँगा कि आप लोग इन क्वेश्चंस को बनाओ और अपनी प्रिपरेशन देखो, इनके आंसर्स देखो और अपनी तैयारी बेहतर आप करो, ठीक है। तो आगे हम लोग फिर मिलेंगे अगले सेशन में और सॉल्यूशंस वगैरह ए टू जेड सब कुछ आप यहाँ पर देख सकते हो। और जो ये बाय करने का लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। गाइस किसी को भी फॉलो कर रहा हो, एक बार आप इस कंटेंट को यूज़ करके देखोगे आपका दिल खुश हो जाएगा। हमने बहुत मेहनत की है, बहुत बहुत मेहनत करके ये कंटेंट आपके लिए हमने डिज़ाइन कर रखा है, ठीक है। आप लैपटॉप पर देख सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो, PDF को प्रिंट आउट ले सकते हो और मोबाइल पर ऑफलाइन ये फाइल सेव हो जाएंगे, मोबाइल के मेमोरी कार्ड में नहीं जाएंगी, लेकिन मोबाइल पर रीड कर सकते हो, सब कुछ कर सकते हो, टेस्ट दे सकते हो, everything is available on mobile also, ठीक है। तो आप इसको यूज़ करें और अपनी प्रिपरेशन बेहतर बनाएं। बाय करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखा है। Thank you so much guys, have a good day to all of you once again. We will meet in our next video.